हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel 365 के ऊपर बेस्ड है। आइए समझते हैं Microsoft Excel 365 में हम vlookup के थ्रू फर्स्ट वैल्यू को कैसे फाइंड कर सकते हैं। ये बहुत आसान है और ईजिली आप कर लेंगे। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने लगा रखा है। यहाँ पर ये रेंज देख सकते हैं, ये रेंज जो है इस रेंज में नाम लिखे हुए हैं। अब इसके जगह कुछ और भी हो सकता है, आप उसको फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, जैसा कि जानते हैं कि फर्स्ट कॉलम से ही vlookup जो है फाइंड करता है, तो यहाँ पर हम लगाने जा रहे हैं vlookup फार्मूला। तो चलिए ये यूज़ करते हैं। यहाँ पे लगाता हूँ is equal to vlookup इस तरीके से। तो ये लिख दिया मैंने is equal to vlookup, ये लिख दिया। vlookup लिखने के बाद हमें क्या करना है, ब्रैकेट को ओपन करना है इस तरीके से। ब्रैकेट को जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको डबल रेड कोट्स को ओपन कर लेना है और यहाँ पे स्टार सिंबल लगाना है और स्टार लगाने के बाद आपको कॉमा देना है। कॉमा देने के बाद ये रेंज सेलेक्ट करनी है जिस रेंज में आपका डेटा है। अब ये रेंज ज़्यादा या कम भी हो सकती है, हमारी जहाँ तक रेंज है वहाँ तक हमने सेलेक्ट कर लिया। कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली जैसे ही कॉमा देंगे तो यहाँ पर आपको देना है वन। ठीक है, वन देने के बाद कॉमा दे रहे हैं फिर से, और एग्जैक्ट मैच के लिए हम देते हैं ज़ीरो। ज़ीरो देने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करना है, तो यहाँ से ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। अब देखिए पहला नाम कौन सा है, पूजा लिखा हुआ है। तो अब एंटर जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दिखेगा पूजा, दिख रहा है। अगर मैं चेंज करता हूँ नाम, ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं लिख देता हूँ Rajesh, R A J E S H, ये लिख दिया। और जैसे ही एंटर प्रेस करते हैं तो यहाँ का रिजल्ट देखिएगा, ये भी ऑटोमेटिकली चेंज होगा, चेंज हो गया। इसी तरीके से फिर यहाँ पे चेंज करके देखते हैं, कुछ और नाम लिखते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिख देता हूँ Ritesh, R E I T E S H, ठीक है, तो ये लिख दिया। और जैसे ही एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे कि उसी के अकॉर्डिंग ये नाम भी चेंज हो जाएगा। तो ये vlookup फार्मूला था। I hope की बात समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो आप इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.